Hello friends, welcome back to my channel R three easy cooking. आज मैं बना रही हूँ Punjabi mutton curry. एक बार आप इस करी को खा लोगे तो उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। तो चलो बनाते हैं Punjabi mutton curry, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए मैंने सबसे पहले mutton को ले लिया है, एक किलो mutton है ये, अच्छे से इसे वॉश कर लिया है और अब इसको थोड़ी देर के लिए मैरिनेट कर लेते हैं। मैंने इसमें एक पाउच लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। अगर आपके पास घर में है तो आप इसमें दो बड़ी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दीजिए। और अब मिलाएंगे हम इसमें एक बड़ी चम्मच सोया सॉस, इससे mutton का बहुत अच्छा कलर आता है। और अब इसमें हम सारे मसाले मिला देंगे इसी वक्त में, जिससे कि हमारे mutton में भी सारे मसालों का स्वाद चले जाए और बाद में हमें डालना ना पड़े भूनते वक्त। तो मैंने इसमें अपने स्वाद अनुसार ढाई छोटी चम्मच नमक ले लिया है, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है और एक छोटी चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी मिर्च ली है जो कलर वाली है, क्योंकि मुझे आगे उसमें मोमोज़ की चटनी मिलानी है। और एक छोटी चम्मच मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है। और अब हम इसमें मिलाएंगे दही। दही बिल्कुल आपकी गाढ़ी होनी चाहिए, पानी वाली नहीं। तो मैंने इसमें तीन बड़ी चम्मच दही मिला ली है। इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसे जब मैंने सारा अच्छे से मिक्स कर लिया तो मुझे याद आया, अरे मैं इसमें एक चीज़ तो डालना भूल गई, जो इसका मेन पार्ट है। जी हाँ दोस्तों, इसमें मुझे डालना था एक बड़ी चम्मच भर के सरसों का तेल। हाँ, आप बोलोगे ना ये कच्चा है, नहीं, इस तेल से ही इसमें अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो बाद में मैंने इसमें एक बड़ी चम्मच सरसों का तेल मिला दिया और जब तक मैरिनेट हुआ मैंने प्याज काट लिया, आधा किलो प्याज लिया, उसको लंबा लंबा काट लिया। वीडियो बन नहीं पाई तब तक मेरे कुकर में तेल गर्म हो चुका था सरसों का। उसमें मैंने खड़े मसाले डाल दिए, जैसे कि तेज पत्ता, दालचीनी, बड़ी काली इलायची, दो चार लौंग डाली और जो मैंने प्याज काटे हैं वो भी इसमें मिला दिए। तो आधा किलो प्याज है ये। अब इन प्याज को हमें पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम में भूनना है। इसे हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, बहुत आसानी से आपकी ये mutton curry तैयार हो जाएगी। थोड़ा सा इसे भूना हमने, करीब तीन चार मिनट ही मैंने इसे भूना होगा। फिर उसके बाद मैं हरा धनिया धो रही थी तो मैंने इसकी क्या किया, हरा धनिया को धोने के बाद उसकी जो डंडियाँ हैं वो तो मैंने इसमें डाल दी प्याज भूनते भूनते, और पत्तियों को मैंने संभाल के रख दिया।
इससे जो हमारी mutton ग्रेवी है ना, उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा दोस्तों। ये डंडियाँ होती है ना धनिए की, कभी फेंकनी नहीं चाहिए। कभी भी प्याज भूनते हुए ना आप इन डंडियों को उसमें डाल दीजिए, अलग ही टेस्ट आएगा सब्ज़ी का। तो मैंने इसमें धनिए की डंडी मिला दी और बाकी जो पत्तियाँ बची थी उसको बाद में गार्निश के लिए रख लिया है। तो अब ये धनिए की डंडी भी इसके साथ भुनती रहेगी। बस हमें सिर्फ पाँच मिनट, मैक्सिमम पाँच मिनट, आप तीन तीन, दो, तीन मिनट भी भून सकते हो। पाँच मिनट बाद ही मैंने इसमें अपना जो मैरिनेट किया वो mutton था वो इसमें मिला दिया। और अब हमें mutton और प्याज को एक साथ भूनना है। प्याज और mutton जब पाँच मिनट भुन जाए तो फिर उसके बाद हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। इसमें दोस्तों हमें पानी नहीं मिलाना, पानी मसालों ने छोड़ दिया है तो वो उस पानी से ही हमारा जो mutton है वो पक जाएगा। पहली सीटी आने पर गैस की फ्लेम को आप कम कर दीजिए और 10 मिनट उसे धीमी आंच में पकने दीजिए। हाई फ्लेम में तीन चार सीटी मत मारिएगा, लो फ्लेम में उसे 10 मिनट पकने दीजिएगा। और जब ठंडा हो जाए तो कुकर का ढक्कन हटा के अब हमें गैस को ऑन कर देना है। देखिए इसमें अपने आप थोड़ा सा ऑयल भी आ गया और पानी भी आ गया, जो mutton में नेचुरल ऑयल होता है वो आ गया और जो पानी था वो भी निकल गया थोड़ा सा। तो हमें ये ग्रेवी तरी वाला तो बनाना नहीं है, हमें इसकी करी बनानी है, गाढ़ी गाढ़ी करी जो रोटी के साथ खा सके। तो अब क्या करना हमें इस वक्त इसमें डालना है अब हमें mutton मसाला। ये देखिए इस तरीके से हमारी थिक ग्रेवी हो गई है और प्याज व्याज भी है जो सब गल चुके हैं। और अब हम खड़े मसाले हैं वो इसके निकाल देंगे, नहीं तो बाद में हमारे मुंह में आएंगे।
ये लीजिए, मैंने इसमें मिला दिया एक बड़ी चम्मच mutton मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी। और साथ ही हम इसमें मिला देंगे इसका असली इंग्रेडिएंट मोमोज़ की चटनी जो घर में बनी हुई है। इसमें मैंने चार बड़ी चम्मच मोमोज़ की चटनी मिला दी है। तभी मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला था, कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला था जिससे कलर आए और तीखा करने के लिए हमने इसे मोमोज़ की चटनी डाल दी। और हमारा mutton दो मिनट बाद तैयार है। और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दोस्तों mutton बहुत ही टेस्टी बना है। इसे आप चपाती के साथ, रुमाली रोटी के साथ, तंदूरी रोटी के साथ खाओ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत जल्दी बन जाती है ये रेसिपी सिर्फ 10 मिनट में। इसमें हमें ज़्यादा देर mutton को मैरिनेट भी नहीं करना है। जैसे ही आप mutton लाए, उसे मैरिनेट किया, तब तक आप प्याज काट लीजिए, इस बीच वो मैरिनेट भी हो जाएगा। और ये लीजिए आपका first class Punjabi mutton curry तैयार है। Thanks for watching my video.